Hello everyone, welcome back to Medico X. मेरा नाम है डॉक्टर देव कुमार साहू और आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में हम सीखेंगे INFUSION PUMP के बारे में। अगर आप एक डॉक्टर हो, नर्स हो या हॉस्पिटल में काम करने वाले कोई भी हेल्थ वर्कर हो, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको INFUSION PUMP का इस्तेमाल करना आना चाहिए। तो the first thing that you have to understand कि INFUSION PUMP का इस्तेमाल हम कब करते हैं, इन्फ्यूजन का मतलब क्या होता है। तो जब हम किसी ऐसे मेडिकेशन का यूज़ कर रहे होते हैं जिसे हमें थोड़े थोड़े अमाउंट में बॉडी में लंबे टाइम तक इन्फ्यूज़ करना होता है, धीरे धीरे तक, ऐसा कि आपको लिमिटेड टाइम में limited amount of drug body में इन्फ्यूज करना है, तब ऐसे कंडीशन में हम इन्फ्यूज पंप का इस्तेमाल करते हैं। INFUSION PUMP में हम ऐसे मेडिकेशंस का यूज़ करते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट मेडिकेशंस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आइनोट्रॉप्स, जैसे कि नॉर एड्रेनलिन, एड्रेनलिन, डोपामिन, डोब्यूटामिन्स एक्सेट्रा। इसके साथ ही हम अदर मेडिकेशन जैसे कि जो ब्लड प्रेशर को लो करके रखे लंबे टाइम तक मेंटेनेंस के लिए, ऐसे ड्रग्स का भी यूज़ कर सकते हैं। For example nitrotriglycerine N T G, and also we can use Lasix, जिसे हम फ्यूरोसेमाइड भी कहते हैं। तो ऐसे बहुत सारे मेडिकेशंस का यूज़ हमें इस INFUSION PUMP में करना पड़ता है। So for those who don't know me yet, my name is doctor Dev Kumar Sahu और करेंटली मैं एक एमबीबीएस इंटर्न हूँ। चलता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ INFUSION PUMP का इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो यहाँ पे बहुत अलग अलग वेराइटीज़ के INFUSION PUMP अवेलेबल होते हैं। हमारे पास जो INFUSION PUMP अवेलेबल है वो Mindray की तरफ से आने वाला INFUSION PUMP है, Mindray benefusion sp1। तो सबसे पहले मैं आपको इसका ओवरव्यू दे देता हूँ। हमारे INFUSION PUMP में यहाँ पे सिरिंज होल्डर है, ये पूरा पोर्शन सिरिंज के लिए है, ये एक डिस्प्ले है और ये ढेर सारे बटन्स हैं। दो इंडिकेटर यहाँ पे आप जलते हुए देख रहे हैं, ये बताता है कि हमारा INFUSION PUMP किस पावर सप्लाई के थ्रू चल रहा है। अगर ये केवल बैटरी से चल रहा होता है तो ये जो नीचे बैटरी वाला साइन है उसका इंडिकेटर जलता है, लेकिन जब ये पावर एडाप्टर से कनेक्टेड होता है तब इसमें दोनों इंडिकेटर्स जलते हैं, मतलब कि ये एसी पावर का यूज कर रहा है जो कि कनेक्टर के थ्रू आपने दिया है। तो स्टेप वन, सबसे पहले आपको पावर एडाप्टर को स्विच बोर्ड से कनेक्ट कर लेना है। स्टेप टू में आपको क्या करना है, जस्ट पावर बटन को एक बार प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करोगे सिस्टम सेल्फ टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा पाँच सेकंड के अंदर में। अब आपको इस तरीके से इंडिकेटर देखने को मिल रहा होगा। आप डिस्प्ले पे देख पा रहे होंगे कि हमें सिरिंज को इस INFUSION PUMP में कैसे सेट करना है इसके बारे में बताया जा रहा है। अगर आप ध्यान से देखें तो इसे रिट्रैक्ट करना है और इस तरीके से इस क्लिप को हटाना है। तो सबसे पहले जो सिरिंज होल्डर है मैं उसे हटा लेता हूँ इस तरीके से और इस क्लिप को हटाता हूँ। इस क्लिप को हटाने के लिए आपको ध्यान पर देना है कि आपको इसे नीचे की ओर से ऊपर के साइड प्रेस करना है। जैसे आप ऐसे प्रेस करोगे नीचे से ऊपर की ओर तो ये क्लिप भी ओपन होगा और साथ ही साथ इसे टू एंड फ्रो आप मूव भी कर पाएंगे आगे पीछे। तो मैं अभी इसको आगे पीछे हटा लेता हूँ। अब इस तरीके से देखो हमारे पास दो अलग-अलग साइज के यहाँ पे सिरिंज मैंने रखा हुआ है। आप इसमें किसी भी साइज का सिरिंज यूज़ कर सकते हो, लाइक फाइव एम एल से लेकर के सिक्सटी एम एल तक के सिरिंज का इस्तेमाल आप इसमें कर सकते हो। तो मैं आपको दिखा दूंगा कि जब हम सिरिंज को इस INFUSION PUMP में लगाते हैं तो हमें इसका वॉल्यूम सेट नहीं करना पड़ता है, हमारा INFUSION PUMP खुद ही डिटेक्ट कर लेता है कि ये कितने वॉल्यूम का सिरिंज है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे सबसे पहले फाइव एम एल के सिरिंज को सेट करके दिखाता हूँ आपको।
आपको इस वाले पोर्शन को इसके होल्डर में यहाँ पे फंसाना है और इसके बाद इसे लगा देना है। बाद में क्लिप को इस तरीके से फिक्स करना है कि जस्ट सिरिंज को ये अच्छे से होल्ड कर पाए। जैसे अगर ये प्रॉपरली होल्ड कर लेता है तो आपके इस डिस्प्ले में आप देख पा रहे हैं कि हमारा इंडिकेशन बताएगा कि 5 एम एल, 10 एम एल कितने का सिरिंज यहाँ पे सेट हो चुका है। जब मैं इस सिरिंज को 5 एम एल के सिरिंज को लगाया तो यहाँ पे खुद ही 5 एम एल डिटेक्ट कर लिया है। अब इसको मैं वापस से आपको 10 एम एल के सिरिंज के साथ में करके दिखाता हूँ और हम आगे अपना डेमोन्स्ट्रेशन भी 10 एम एल सिरिंज के साथ में करेंगे। तो इस तरीके से आप इसे लगा लेते हैं, क्लिप को सेट कर लेते हैं। जैसे ही आप करेंगे 10 एम एल का यहाँ पे इंडिकेशन शो करने लगेगा आपको। तो ये जो सिरिंज होल्डर है यही रिस्पॉन्सिबल है इसके ऑटोमेटिक डिटेक्शन के लिए कि कितने एम एल का सिरिंज, कितने वॉल्यूम का सिरिंज यहाँ पे हम यूज कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि हमारे डिस्प्ले पे 10 एम एल का सिरिंज इंडिकेट कर रहा है, जो कि काफ़ी अलग अलग ऑप्शंस में दिखा रहा है। तो ये सारे जो है हमारे सिरिंज के ब्रांड्स को इंडिकेट करते हैं। जो भी आपका सिरिंज का ब्रांड होगा उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है इसमें से, और अगर नहीं तो आप किसी भी एक को ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, ये ज़्यादा मैटर नहीं करता है। अब इसके बाद क्या करना है कि जैसे हमने अपने डव 10 एम एल का सिरिंज यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया तो आपको करना है प्रेस ओके को। तो अभी आप डिस्प्ले में दो पैरामीटर्स देख पा रहे होंगे, पहला है रेट और दूसरा है वॉल्यूम टू बी इन्फ्यूज्ड। आपको इन दोनों को बहुत अच्छे से समझना है। रेट मतलब कि जिस स्पीड के साथ में मेडिकेशन को बॉडी में इन्फ्यूज करना है, और VTBI मतलब वॉल्यूम टू बी इन्फ्यूज्ड मतलब टोटल अमाउंट ऑफ मेडिसिन जो कि हमें बॉडी में एक लिमिटेड टाइम पीरियड के अंदर में इन्फ्यूज करना है। एग्जाम्पल के जरिए समझाता हूँ। मान लेते हैं कि हमें 10 एम एल का मेडिकेशन है, उसे बॉडी में 4 घंटे के अंदर में इन्फ्यूज करना है, तो हमें उसका रेट सेलेक्ट करना पड़ेगा 2.5 एम एल पर आवर, ताकि 2.5 एम एल एक घंटे में ऐसे करके 4 घंटे के अंदर में सारा 10 एम एल का मेडिकेशन चला जाएगा। तो इस तरीके से हम ओके बटन दबा करके दोनों को एडिट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं VTBI को सेलेक्ट करता हूँ। VTBI को जब आप ओके करोगे तो यहाँ पे एडिटिंग का ऑप्शन आएगा। आप इस अपवर्ड के बटन को प्रेस करके यहाँ पर 10 एम एल सेलेक्ट कर लेते हैं। इस तरीके से 10 एम एल का volume total amount of drug जो कि मुझे बॉडी में इन्फ्यूज करना है वो मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब मैं ओके दबा करके ऊपर आ जाऊंगा जहाँ पे मुझे रेट को एडिट करना है। फिर से ओके दबाइए तो एडिट हो जाएगा। अब मैंने बताया आपको कि 2.5 एम एल पर आवर की स्पीड से अगर हमें इसे इन्फ्यूज करना है तो सबसे पहले ऊपर वाले बटन को दबा करके 2 हमने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आप पॉइंट देख पा रहे होंगे, तो पॉइंट के बाद के डेसिमल को चेंज करने के लिए आपको इस राइट वाले एरो को दबाना पड़ेगा, तो वो डेसिमल की ओर आ जाएगा। और फिर से आपको अपवर्ड वाले बटन को दबाना है तो ये आ गए अपन 2.5 एम एल पर आवर। ये हो गया 2.5 एम एल पर आवर। जस्ट आपको ओके प्रेस कर देना है। दोनों पैरामीटर्स हमारे सेट हो गए हैं। अब केवल क्या करना है आपको, केवल स्टार्ट बटन को प्रेस करना है ताकि इन्फ्यूजन जो है वो धीरे से स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही मैं स्टार्ट बटन को प्रेस करता हूं, आप यहाँ पे फील कर पाएंगे मोटर का वाइब्रेशन, जो कि ये बताएगा कि मेडिसिन अब बॉडी में इन्फ्यूज हो रहा है। आप यहाँ पर देख पाएंगे दो तीन चीज़ें, जैसे कि 2.5 एम एल पर आवर ये इसका रेट है, ई मतलब कि कितना मेडिकेशन जो है वो इस सिरिंज से एम्पटी होकर के बॉडी में इन्फ्यूज हो गया है। पी मतलब कि प्रेशर। तो देखो क्या होता है कि INFUSION PUMP को इस सिरिंज को आगे ढकेलने के लिए प्रेशर लगाना पड़ता है, वो प्रेशर ये इंडिकेट करता है। इस प्रेशर का भी एक सिग्निफिकेंस है। जब मान के चलो कि हमारे कैनुला में कोई क्लॉट बन गया है और कैनुला जो है वो ब्लॉक हो गया है, तो ऐसे कंडीशन में मेडिसिन आगे की ओर नहीं जा पाएगा। तो ऐसे कंडीशन में आपको ये जो प्रेशर है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ मिलेगा, मतलब पंप बहुत ज़्यादा प्रेशर लगा रहा है, इसके बाद भी हमारा मेडिसिन जो है वो बॉडी में इन्फ्यूज नहीं हो पा रहा है, ये इंडिकेट करेगा। साथ ही आप ऊपर के पास देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे टेन एम एल का इंडिकेशन है, मतलब कि हमारा जो सिरिंज है वो टेन एम एल का यूज़ हो रहा है यहाँ पे। साथ ही बैटरी पावर भी देख सकते हैं कि कितना बैटरी पावर अभी इसमें बचा हुआ है। जब लाइट ऑफ हो जाता है तो ऐसे कंडीशन में ये बैटरी पावर से भी चल जाता है। अगर कोई एक ऐसा कंडीशन आता है जिसमें हमें रेट को बढ़ाना है तो जस्ट आपको स्टॉप पे दबाना है और इस तरीके से जो रेट है उसे अपन मान के चल के फाइव पे करना है। तो इस तरीके से फाइव और राइट में जा करके इसे अपन जीरो में कर लिए, इस तरीके से फाइव पे करके फिर से स्टार्ट कर देना है। तो ये उसी के आगे कंटिन्यू हो जाएगा। अब फाइव एम एल पर आवर की स्पीड से ये जाने लगेगा। अब मान के चलते हैं कि हमें बॉडी में फिक्स अमाउंट ऑफ मेडिकेशन को बोलस के तौर पे देना है, तो आपको जस्ट यहाँ पे बोलस का बटन दिख रहा है, इस बोलस के बटन को प्रेस करना है। यहाँ पे दो चीज़ें आपको दिखेंगी, 300 हंड्रेड एम एल पर आवर, तो ये इस रेट के साथ में इन्फ्यूज़ करेगा। अब देखिए आपको क्या करना है कि बोलस के बटन को कंटिन्यूअसली प्रेस करके रखना है। जैसे मैं इसको प्रेस करके रखता हूँ आप दो चीज़ें देख पाएंगे, बोलस 300 हंड्रेड एम एल पर आवर की स्पीड से जा रहा है और कितना वॉल्यूम जा चुका है, जैसे कि अभी point eight, point nine, one M L जा चुका है, point one point one, one point two, one point three, तो इतना एम एल यहाँ पे जा चुका है। मान के चलिए कि हमें टू एम एल का यहाँ पे बोलस देना है, तो जैसे ही टू एम एल होगा मैं इसके बाद इस बोलस बटन को लीव कर दूंगा। बस दो चला गया, मैंने छोड़ दिया। अब आप यहाँ पे देख पाएंगे वापस से कि फाइव एम एल पर आवर की स्पीड से तो अभी भी जा रहा है, लेकिन एम्पटी वाला बॉक्स है वहाँ पे टू पॉइंट वन एम एल बता रहा है, मतलब जो हमने अभी टू एम एल का बोलस दिया वो भी इसके साथ में ऐड हो गया। तो इस तरीके से ये बताता है कि कितना एम एल ऑफ मेडिकेशन आपने बॉडी में दे चुका है और किस रेट के साथ भी दे रहे हो और क्या प्रेशर उसका लग रहा है। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम इसमें आने वाले डिफरेंट एरर्स के बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहला एरर कि सिरिंज डिसएंगेज्ड कब दिखाएगा। अगर हम इसे प्रॉपरली फिक्स नहीं किए हैं, प्रॉपरली अच्छे से नहीं लगा है, तो इस तरीके से अलार्म बजेगा और ये बताएगा कि सिरिंज जो है वो डिसएंगेज हो गया है। तो ऐसे कंडीशन में इसको वापस से लगाना है, आपको फिर से फिक्स करना है और ये सारा प्रोसेस वापस से स्टार्ट करना पड़ेगा आपको इस तरीके से। दूसरा अलार्म क्या आ सकता है? दूसरा अलार्म आता है कि जब हमारा एसी पावर से जो कनेक्शन है, जो पावर एडाप्टर, वो कट हो जाता है तो एसी पावर ऑफ करके बताता है। वो अलार्म होता है कि आपको एसी पावर लगाना है क्योंकि बैटरी बैकअप ज़्यादा लंबा नहीं होता है, बट फिर भी वो उस टाइम पे काम करता रहेगा जो बैटरी इसके पास अवेलेबल है उसके थ्रू। कई बार क्या होता है कि ऑक्लूजन आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे प्रेस कर दिया और अगर लंबे टाइम तक मैं इसे प्रेस करके रखता हूँ तो यहाँ पे क्या होगा कि उसमें ऑक्लूजन आ जाएगा। जैसे कि हमारा कैनुला जो है वो क्लॉग हो गया है, तो यहाँ पे आपको ऑक्लूजन जैसा सिग्नल आएगा, ऑक्लूजन का अलार्म आएगा।
ऐसे कंडीशन में आपको कैनुला को वापस से बोलस दे करके, एनएस का बोलस दे करके कैनुला के पेटेंसी को ओपन करना है और उसके बाद में वापस से इसे फिक्स करना है। कई बार क्या होता है कि जब हम बड़े साइज के सिरिंज का इस्तेमाल करते हैं तो हमारा पिस्टन में ये जो रबर है और ये जो सिरिंज है वो आपस में चिपक जाते हैं, जिसकी वजह से ये आगे प्रेस नहीं कर पाता है पंप। तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना है कि सिरिंज को हटाना है और ट्यूब को निकाल करके थोड़ा सा पीछे लेकर के वापस से सेट कर देना। तो जो चिपका हुआ पार्ट रहेगा वो यहाँ पे फ्री हो जाता है, तो ड्रग जो है वो आसानी से और जाने लगेगा, जो हमारा पंप है आसानी से उसको पुश कर पाएगा। तो इस तरीके से जब आपको दोबारा दूसरे पेशेंट में इस्तेमाल करना है तो आप इसे स्टॉप कर सकते हैं और रेट को क्लियर बटन दबा करके जीरो में हम ला सकते हैं। इसके बाद फिर से हम इसे एडिट कर करके दूसरे पेशेंट में जैसे भी जिस रेट के साथ में देना है दे सकते हैं। जब इसका इस्तेमाल पूरी तरीके से कर लो आप, तो आप इस पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके टर्न ऑफ कर सकते हो इस पंप को। और काफ़ी अलग-अलग तरीके के INFUSION PUMP आते हैं, लेकिन सबका बेसिक कॉन्सेप्ट यही होता है। आपको रेट और वॉल्यूम टू बी इन्फ्यूज्ड ये दोनों चीज़ें सेलेक्ट करनी है, उसके बाद में पंप को स्टार्ट कर देना होता है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से INFUSION PUMP का इस्तेमाल करना है। और अगर आपको ये वीडियो समझ में आया हो तो इसे प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मैं इस चैनल पे ढेर सारे वीडियोस बनाता रहता हूँ जो कि मेडिकल एंड हेल्थ से रिलेटेड होते हैं, किसी डिसीज़ के बारे में, किसी instruments के बारे में, लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में, ये सारी चीज़ें हम इस चैनल पे कवर करते हैं। मेक श्योर करें कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। So with that I will see you soon in another video with an another topic. Till then stay happy, stay safe and stay motivated. Let's be a Medico X. This is Doctor Dev Kumar Sahu signing off. Thank you everyone.